अयोध्या में निर्माणाधीन भव्य राम मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी को होना है। इसके लिए देश ही नहीं, पूरी दुनिया में भारी उत्साह देखा जा रहा है। लाखों करोड़ों लोग इस ऐतिहासिक पल के साक्षी बनना चाहते हैं। इसलिए केंद्र सरकार ने 22 जनवरी को पूरे देश में आधे दिन की छुट्टी का ऐलान किया है। इसके लिए आधिकारिक सूचना भी जारी कर दी गई है, जिसमें 22 जनवरी को ऑफिस दोपहर ढाई बजे के बाद खुलने की जानकारी दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस ऐलान के बाद अब राज्य सरकार ने भी इस पर बड़ा फैसला किया है। राजस्थान विधानसभा सत्र में पूर्व गुरुवार रात को भाजपा विधायक दल की बैठक को मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने संबोधित किया। भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री ने अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मद्देनजर 22 जनवरी को राजस्थान में आधे दिन की छुट्टी की घोषणा की। विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी, उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और अन्य उप मुख्यमंत्री प्रेमचंद बैरवा समेत मंत्रिमंडल के सदस्य और विधायक मौजूद रहे। सूत्रों के अनुसार पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे बैठक में मौजूद नहीं थी। बैठक के बाद मंत्री सुरेश रावत ने संवाददाताओं को बताया कि मुख्यमंत्री ने बैठक में कहा है कि राज्य में 22 जनवरी को आधे दिन की छुट्टी रहेगी। वहीं असम और ओडिशा की सरकार ने भी 22 जनवरी को आधे आधे दिन की छुट्टी की घोषणा की है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राम मंदिर के उद्घाटन वाले दिन पूरे देश में आधे दिन की छुट्टी का ऐलान किया है। बाद में ये चर्चा थी कि क्या राजस्थान सरकार भी पूरे प्रदेश में राज्य कर्मचारियों को आधे दिन की छुट्टी देगी। इस पर अब फैसला ले लिया गया है और छुट्टी का ऐलान किया गया है, यानी 22 जनवरी को सभी सरकारी दफ्तर और बैंक में आधे दिन की छुट्टी रहेगी।